कि भारती जनतापाटी को व्यापक जन समर्थन प्राप्त नहीं है, काउ बेल्ट, I don't know where, where, काउ बेल्ट है, काउ बेल्ट का समर्थने, जो काउ बेल्ट जिसे खा जाता है, उसको इस तरह से सदन में उल्लखित करना, किस क्षेत्र की आप बात कर रहे हैं? हर्याणा में, हम हर्याणा में जीते हैं, हमने करनाटक में समर्थन प्राप्त किया है, और ये ठीक है कि केरल में, वो तामिल नाडू में हम उतने शक्तिशली नहीं हैं, मगर हमारा संगठन हैं, अश्रिम बंगाल में भी हमें, 10% से थोड़ा कम वोट मिला हुआ है, अगर इस सदन में एक-एक जख्टी की पार्टी यां एक-एक जख्टी की पार्टी और वो हमारे साथ हमारे खिलाब जमगट करके और हमें हटाने का प्रयास करने का पूरा दिकार है बगर है वो एक एक जख्टी की पार्टी एक ला चलो रहे और चलो एक ला अपने चुनाओ ख्षेतर से और दिल्ली में आकर हो जाओ इखटे रहे किसलिए इखटे हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्वार चुभाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रियास न करते और हमारे इन प्रियासों के पीसे 40 साल की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैनत किये हम लोगों में गए है हमने संगर्ष किया है पार्टी 355 दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाओ में कुकर मुक्चे की तरह से खड़ी होने वाली पार्टी है और आज हमें आज हमें आकारण कड़करे में खड़ा किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज्यादा सीटे नहीं लिख सेके हम मानते हमारी कमजोरी है हमें बहुमत मिलना चाहिए राश्ट्रपती ने हमें आउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सफलता नहीं विली वो अलग बात है लेकर हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सहीोग लेकर सjung चलाना पड़ेगा इस पाप मत सुदि तो बगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सहयोग देंगे या आपको आश्वासम देना चाहते हैं मगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी वो सरकार कैसी चलेगी मैं नहीं जानता लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है के टोटल मेंबर्स हैं 77 और उनमें से 29 मेंबर्स बीजेपी किसे ने गएंगे CPIM, CPIM के 5 मेंबर हैं CPIM एक मेंबर हैं कॉंग्रेस 15 मेंबर हैं जनतादर 7 मेंबर हैं और सबसेजाद हमारे मेंबर है में से 29 में से 29 मेंबर हैं से 29 में टोटल नमर ओक सीट इस 41 बीजेपी 11 हमारा जनाधार नहीं है हमें लोगों का व्यात्वक समर्थन प्राप्त नहीं अगर आप हमें हमें हमारे हमें छोड़कर सत्ता बनाना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाऊ होगी मुझे तो उसके टिकने के लक्षन नहीं दिकाई दे पहले तो पहले तो उसका जन्म लेना कठेने जन्म लेने के बाद जीवित रेना कठेने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई कोडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लोर पर भी हम लोग कोडिनेशन करते हैं उसके भिला तो सदन नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकान नाया आपके साथ है हम अपने देश के देश की सेवा के कारे में जुटे रहेंगे हम संच्छाबल के सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं कि जो कारे हम अपने हाथ में लिया है वो जब तक राष्ट की उजश पूरा नहीं कर लेंगे तब तक विश्राम से नहीं बैठेंगे तब तक आराम से नहीं बैठेंगे मैं अपना त्यागपत्र राष्टपती महोदय को देने जा रहा हूँ